Hey everyone, welcome back to my YouTube channel S R all craft. आज मैं baby जैकेट का फर्स्ट पार्ट आपके साथ शेयर करूंगी। उम्मीद करूंगी वीडियो अच्छी लगेगी, तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। ये जो ड्रेस है वो आप सिक्स से वन ईयर baby के लिए पहना सकते हो। अगर आप आपका baby हेल्थी है तो आप पहले ये वाली चैन बनाकर उसके नेक में लगाकर देख लें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करना इस तरीके की वीडियो। और आगे मैं बहुत प्यारे प्यारे आपके साथ डिज़ाइन शेयर करूँगी, तो हमारी फैमिली मेम्बर ज़रूर बने। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ये फ्रिल बनाई है। आप चाहें तो इसको स्लीव्स वाला बना सकते हैं, जैकेट बना सकते हैं, बहुत प्यारा लगेगा ये। यहाँ से मैंने इसके आर्म होल कट करना भी बताया है, किस तरीके से मेजरमेंट करके आपको लेना है। वीडियो में सब कुछ बताया है। और इसके नेक्स्ट नीचे का जो पार्ट है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी, इसमें डिज़ाइन चेंज करूँगी। आप चाहें तो सेम ये वाली जो डिज़ाइन है वो कंटिन्यू कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर डिज़ाइन चेंज करूँगी। तो चलिए मिलती हूँ वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को फिर से कह रही हूँ, ये आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करके अपनी राय देना ना भूलें कि वीडियो कैसी लगी है, कैसा लग रहा है ये डिज़ाइन यहाँ तक बताना ना भूलना। देखिए बहुत प्यारा लग रहा है। तो देखिए यहाँ पर मैंने 4 ply वूल लिया है, ओसवाल का स्मार्ट बेबी वूल है ये। और यहाँ पर 2.5 mm का crosia huk लिया है मैंने, ये सॉफ्ट वाला वूल है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए जैकेट बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर स्लिप नॉट लगाऊंगी एक इस तरीके से। अगेन यहाँ पर मुझे 58 चैन बनाऊंगी मैं, 3 4 5 6 7, तो 58 चैन बनाकर फिर दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए 58 मैंने चैन बना लिए हैं और अगेन 1 2 चैन बनाऊंगी मैं। और 2 चैन बनाने के बाद इस तरीके से बल लेकर हाफ डबल क्रोशिया बनाऊंगी। नेक्स्ट वन में half double crochet, next one में half double crochet, again next one में हाफ डबल क्रोशिया। इसी तरीके से हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने अपने फ्रॉक को कंप्लीट करना है। तो देखिए मैंने इस तरीके से सभी चेन्स के अंदर one one time half double crochet बनाकर रेडी कर लिया है। अगेन यहाँ से मैं 1 2 3 की चेन बनाऊंगी, वर्क को टर्न करूंगी। अब यहाँ हम इस चेन को काउंट नहीं करेंगे। अगेन 1 Two three, three double crochet बनाने के बाद फोर्थ में हम one two time double crochet बनाएंगे इस तरीके से। अगेन वन लेंगे, one two three, next fourth में हम one two, two time double crochet बनाएंगे। देखिए इस तरीके से। अगेन वन टू थ्री, फोर्थ में जाकर वन और टू, यानी एवरी फोर्थ चैन में हमने two two time double crochet बनाकर इस रो को कंप्लीट करना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इस रो को कंप्लीट किया है एवरी फोर्थ चैन में डबल क्रोशिया बनाते हुए। अब मैंने यहाँ पर चैन बना ली है, इस चैन को हम फिर से काउंट नहीं करेंगे। और अगेन यहाँ पर देखिए वन टू थ्री फोर, यानी नीचे हमने फोर्थ में जाकर अपने इसको इंक्रीज किया था। देखिए यहाँ पर अब हम फिफ्थ में जाकर टू टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे। Again one two three four, every fifth chain में हमने टू टाइम डबल क्रोशिया बनाना है, वन एंड टू। देखिए इसी तरीके से आपने इसमें फाइव रो बनानी है। अब ये यहाँ पर मैंने थ्री, थ्री के बाद फोर्थ में बढ़ाया था, अब फिफ्थ में बढ़ाएंगे, फिर सिक्स में बढ़ाएंगे, फिर सेवन में बढ़ाएंगे, तो फिफ्थ रो मेरी हो जाएंगी। तो मैं सेवन तक आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से फिर दिखाऊंगी। अब मेरा देखिए इस तरीके से बढ़ रहा है, वन टाइम क्रोशिया, नेक्स्ट में टू थ्री फोर, फोर तक बना लिया। फिफ्थ में अब हम टू टाइम बनाएंगे, वन एंड टू। इसी तरीके से ये थर्ड रो है मेरी, फोर्थ रो में सिक्स, सिक्स वाले डबल क्रोशिया में बढ़ाएंगे और फिफ्थ रो में सेवन वाले डबल क्रोशिया में बढ़ाएंगे। इस तरीके से बढ़ाते हुए बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इस तरीके से one two three four five row बनाकर तैयार कर ली है। तो इसमें किस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर जैसे कि आपको पहले ही बताया था, इस वाली रो में हमने ये वाला काउंट छोड़कर वन टू थ्री फोर्थ पर टू टाइम डबल क्रोशिया बनाए थे। देखिए फोर्थ पर, इस वाले में इसको छोड़कर वन टू थ्री फोर और फिफ्थ पर देखिए यहाँ पर हमने फिफ्थ पर डबल क्रोशिया बनाया, इसमें one two three four five six पर जाकर डबल क्रोशिया बनाया और इसमें देखिए one two three four five seven, यहाँ से सिक्स सेवन, सेवन पर जाके हमने टू टाइम डबल क्रोशिया बनाए। इसी तरीके से हमने एवरी एवरी चैन स्टिच में वन वन टाइम छोड़कर इस तरीके से बना लिया है। जब इस तरीके से बनाओगे तो अब हम अपना इसमें नेक्स्ट कलर यूज करेंगे, वो किस तरीके से यूज करना है। तो देखिए मैं यहाँ पर ये वाला कलर ले रही हूँ। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इसमें किस तरीके से लगाना है आपने, देखिए जो लास्ट में जब हम इसको ओवर करेंगे डबल क्रोशिया को, तो इस तरीके से हमारे पास टू टाइम इसमें डबल क्रोशिया होगा। इसी में हमने अपने इसको वर्क को लगाना है इस तरीके से, और यहाँ पर इसको हम ओवर कर देंगे। देखिए ये इस तरीके से हो गया है। वन, ये थ्री चैन हम, ये हम काउंट नहीं कर रहे हैं थ्री चैन, देखिए कहीं पर भी इस तरीके से वन लेंगे। वन लेने के बाद वन और टू स्किप करके थर्ड वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे। सॉरी, वन टू स्किप करके थर्ड वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे वन टाइम। इस तरीके से वन टू थ्री चैन बनाएंगे और सेम प्लेस पर अगेन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, इस तरीके से वन लेंगे, वन टू स्किप करके थर्ड वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से। वन टू थ्री चैन बनाएंगे, सेम प्लेस पर अगेन डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से। वन लेंगे, वन टू स्किप करेंगे, थर्ड वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू थ्री चैन बनाएंगे, अगेन फिर सेम प्लेस से डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से हम अपने राउंड को ओवर करेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसका राउंड ओवर कर लिया है इस तरीके से। अगेन यहाँ से वन टू थ्री चैन लेंगे और बैक जाएंगे। बैक में जाने के बाद अब देखिए ये जो हमारा पार्ट है यहाँ पर हम इसको सबसे पहले फ्रंट पोस्ट बनाएंगे इस तरीके से वन टाइम। अब जो बीच में हमारी थ्री की चैन स्पेस है वहाँ पर हम one two chain two double crochet बनाएंगे, अगेन वन और टू की चैन बनाकर सेम प्लेस से again two time double crochet बनाएंगे, वन टू। अब देखिए फिर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, इसको फ्रंट पोस्ट इस तरीके से डालेंगे और यहाँ पर हम वन टाइम डबल क्रोशिया बना लेंगे। इसी तरीके से हम इस पर बनाएंगे डबल क्रोशिया, फ्रंट पोस्ट बनाएंगे पहले से इसको, फिर इसमें टू टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे, one two, one two chain space, same place से अगेन टू टाइम डबल क्रोशिया बनेगा, वन टू, और यहाँ पर ये फिर से फ्रंट पोस्ट बनाएंगे हम इसको वन टाइम, इसको बनाएंगे फ्रंट पोस्ट वन टाइम। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से हमारे पास टू टू फ्रंट पोस्ट बनते जाएंगे। यानी जो हमारे ये डिज़ाइन का ये वाले जो ये दो डबल क्रोशिया हैं इनको हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और अगेन इसमें one two, two double crochet बनाएंगे, वन टू चैन बनाएंगे, again two time double crochet बनाएंगे इसी चैन में और यहाँ पर इसको फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इसी तरीके से हम इस राउंड को ओवर करेंगे। देखिए इस तरीके से ये डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बन के आएगा, बहुत प्यारा डिज़ाइन बनता है गाइस। चलिए मैं राउंड को इस तरीके से ओवर करती हूँ। देखिए यहाँ पर मेरा रो एंड हो गया है। मैं इसको एक चैन लेकर इसको मैं यहाँ से कट कर दूँगी इस तरीके से। इस थ्रेड को हम यहाँ से हटाएंगे और यहाँ पर देखिए मैं आपको अब इसका दिखाती हूँ कि ये कैसा लग रहा है इस तरीके से। देखिए इस तरीके से आप देखेंगे तो ये इस तरीके से आपका बन के आया है। अब हम नेक्स्ट रो स्टार्ट करेंगे। देखिए मैं इसको पिंक थ्रेड को लूँगी और यहीं से जहाँ से हमने कट किया है ना वहीं पर हम इसको निकालेंगे। ध्यान रखिएगा लूज ही रखना है आपने, टाइट नहीं करना है। और ये जो थ्रेड है ये बाद में हम जब के बॉर्डर बनाएंगे उसमें काम आ जाएंगे। तो यहाँ पर थ्री चैन ले ली है मैंने। मैं वर्क को टर्न करूँगी। वर्क को टर्न करने के बाद हम वन चैन और लेंगे और जो टू चैन का होल है हम इसमें जाकर डबल क्रोशिया बनाएंगे one time. One two three chain बनाएंगे और इसी में सेम वी स्टिच बनाएंगे। वन लेंगे, नेक्स्ट में जाएंगे, नेक्स्ट में भी सेम हम इसी तरीके से बनाएंगे। देखिए यहाँ पर बीच में हमने टू चैन लेनी है, नेक्स्ट में जाएंगे, नेक्स्ट में भी हम ऐसे ही बनाएंगे। थ्री चैन लेकर वी स्टिच क्रिएट करेंगे, अगेन वन टू चैन बनाएंगे और नेक्स्ट में जाकर वी स्टिच क्रिएट करेंगे इस तरीके से। अब क्या करना है आपने, इसी तरीके से कंप्लीट करते हुए हम यहाँ पर आएंगे और उसके बाद यहाँ पर हम अगेन यही वाला पैटर्न रिपीट करेंगे। ये वाला पैटर्न हम यहाँ पर रिपीट करेंगे और यहाँ पर जब हम रिपीट करेंगे तो ये वाला हमने यहाँ पर इस तरीके से बनाया था। यहाँ पर टू हमने आ, ये जो डबल क्रोशिया बनाए थे, फ्रंट पोस्ट बनाए थे, यहाँ पर हम इसको फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, यहाँ पर टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, यहाँ पर फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इस तरीके से हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो मैं इसको कंप्लीट करके फिर आपको दिखाऊंगी इस रो को कंप्लीट करके। तो देखिए ये इस तरीके से मैंने इस राउंड को ओवर किया है। मैं थोड़ा सा बता देती हूँ आपको किस तरीके से ओवर किया है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पर बताया था, यहाँ पर मैंने टू चैन बनाई थी मिडिल में और टू चैन में देखिए यहाँ पर हमने कोई मिडिल में नहीं लिया था। डायरेक्ट ये जो दो थे हमारे, इनको हमने डायरेक्ट फ्रंट पोस्ट बनाया था। यहाँ पर मैंने देखिए, मैंने आपको बताया था दो डबल क्रोशिया बनाने हैं, बट मैंने दो नहीं बनाए हैं। यहाँ पर वन वन ये मैंने फ्रंट पोस्ट बनाए हैं और इनके मिडिल में वन टाइम मैंने डबल क्रोशिया बनाया, वन टाइम। ध्यान रखिएगा वन टाइम बनाना है आपने। और अगर आपका थोड़ा सा ये टाइट आ रहा है तो आप इसमें दो बार डबल क्रोशिया भी बना सकते हैं इस तरीके से। अब यहाँ से हम, क्योंकि जैसे मैंने बताया मैं 6 मंथ से 1 ईयर baby के लिए बना रही हूँ, अगर आपका baby हेल्थी है तो आप इसको बढ़ा सकते हैं, यहाँ से ही बढ़ाना स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपके पास क्लिप हो तो आप क्लिप ले सकते हैं, मैंने ये सेफ्टी पिन लिए हैं, नॉर्मल सबके पास मिल जाती हैं। अब यहाँ से हम आर्म होल का निकालेंगे तो यहाँ से देखिए 1 2 3 4 5, 5 पे जाएंगे और 5 पे जाने के बाद ये जो मिडिल वाला हमारा डबल क्रोशिया है इस पर हम वन टाइम इसको पिन टक्स करेंगे इस तरीके से। अब 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 बार हम इसको पकड़ेंगे और 8 वाले बाल जैसे हमने यहाँ पर इसको मिडिल वाला डबल क्रोश ये वन टाइम डबल क्रोशिया बनाया वो लिया है, इसी तरीके से हम इस वाले डबल क्रोशिया को लेकर और अपनी इसमें पिन अप कर देंगे। देखो इस तरीके से जब हम इसको बनाएंगे, जब हम इसको ओवर करके निकाल देंगे इस तरीके से। अगेन देखिए बैक में 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 बैक में हो जाएंगे। और देखिए फिर से हम अपनी फिंगर यहाँ पर रखेंगे, देखिए दोनों ये, ये दोनों फ्रंट पोस्ट है उनके मिडिल में रखेंगे यहाँ पर। और अगेन हम यहाँ से काउंटिंग करेंगे अपनी 1, यहाँ पर पहले मैं अपनी एक पिन डाल देती हूँ ताकि आपको सही से कंफ्यूजन ना हो। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8। अब हम अपना फ्रंट वाला भी काउंट कर लेते हैं ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो। 1 2 3 4 5। तो ये जो हमारे इन दोनों के बीच वाला ये जो डबल क्रोशिया है, हम इस पर जाकर अपनी पिन को टच कर देंगे इस तरीके से। ठीक है, अगर आप खोल के भी करना चाहते हैं खोल के भी कर दें, बंद करके करना चाहते हैं बंद करके कर दें। अब हमारा अब वर्क कैसे होगा हमारा, हम बैक साइड से वर्क करेंगे इस तरीके से। देखिए सबसे पहले मैं अपनी क्रोशिया को इस तरीके से पकड़ूंगी, मैं आपको फ्रंट से थोड़ा सा दिखाती हूँ। इस तरीके से वन लेंगे और यहाँ पर जाकर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट में जाकर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से सभी चैन में हाफ हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से। और जो हमारी चैन है उसमें भी यानी वन वन टाइम हम हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए जहाँ हमारी पिन लग रही है वहाँ तक जाएंगे, जो हमने सेफ्टी पिन लगाई है वहाँ तक हम जाएंगे। तो चलिए वहाँ तक मैं करके फिर आपको दिखाती हूँ। मैं यहाँ तक आ गई हूँ। अब मैं इस पिन को खोलूँगी यहाँ से, और खोलने के बाद मैं इसको बंद कर दूँगी। बंद करने के बाद हम देखेंगे, हम यहाँ पर, यहाँ पर बनाएंगे। लास्ट हमारा ये वाला है, यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब एक बार और कंफ्यूज ना होकर one two three four five six seven eight, eight बन रहे हैं मेरे। तो इसकी हमारी ये वाली, ये वाली यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। पिन को यहाँ से निकाल देंगे। देखिए इस तरीके से इसको हम साइड में रखेंगे। अगेन हमने बैक साइड में जितने भी हमने अपने काउंट किए हैं, टेन फ्लावर काउंट किए हैं, टेन फ्लावर पर हम इसी तरीके से हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए राउंड को ओवर करेंगे जहाँ तक हमारी पिन लगी हुई है। देखिए इस तरीके से जॉइंट हो गया है यहाँ पर। देखिए ये हमारे आर्म होल का, यानी जो हमारा यहाँ से हमने आर्म होल निकाला था वो निकल गया है। अब मैं इसको यहाँ तक बनाऊंगी, यहाँ तक, यहाँ तक बनेगा। चलिए बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इसको भी बैक साइड को भी ओवर कर लिया है। अब मैं यहाँ से पहले पिन को अप करूँगी पहले इस तरीके से, और अपने इस लास्ट वाले पर double crochet, half double crochet बनाऊंगी इस तरीके से बल लेकर। अब देखिए हमने यहाँ पर जहाँ पर पिन लगी हुई है इसको निकालेंगे, पिन को, पिन को निकाल के हम पहले यहाँ पर बैक साइड में सेंटर देखेंगे। देखिए ये वाला, ये वाला डबल यहाँ पर हमारा ये जो चैन दिखाई दे रही है ये हमारा सेंटर वाला double half double crochet, sorry double crochet था। आगे हम इसको इसी तरीके से कंटिन्यू करके राउंड को ओवर करेंगे। तो चलिए मैं राउंड को ओवर करके फिर आपको दिखाती हूँ कि इसका आर्म होल निकालने के बाद लुक कैसा लग रहा है। इस तरीके से बहुत इजी है गाइस, आप इसको बहुत ईजिली आर्म होल जो है वो निकाल सकते हैं। बड़ा या छोटा बनाना मैं इसका लास्ट में बताऊंगी आपको इस तरीके से आप बड़े baby के लिए बनाना चाहते हैं। इनफैक्ट अगर आप अपनी जैकेट भी इस टाइप से बनाना चाहते हैं टॉप में तो बना सकते हैं। आप जीन्स पर वेयर कर सकते हैं, स्कर्ट पर, शॉर्ट्स पर, जिस पर वेयर करना चाहें कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा ये टॉप लगेगा अगर आप इस तरीके से टॉप बनाएंगे तो। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने अकॉर्डिंग लें। आप baby बॉय के लिए भी इस तरीके से बना सकते हैं। बस कलर कॉम्बिनेशन चेंज कर दें क्योंकि ये पिंक कलर है, पिंक कलर baby बॉय को नहीं खिलता है। तो आप चाहें तो फिर ब्लू कलर में ब्लू और वाइट बना सकते हैं, बहुत प्यारा लगेगा। ये फ्लावर वाला पैटर्न चेंज कर दें, दूसरा पैटर्न यूज करें इस जगह पर। तो चलिए मैं इसको ओवर करके फिर आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके इसको बनाना है। देखिए मैंने राउंड ओवर कर लिया है, ये इस तरीके से कुछ दिखाई दे रहा है। देखिए इस तरीके से। ये इसका आर्म होल निकल के आया है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। आपके बेबी को आराम से आ जाएगा। अगर आप, आप स्लीव्स लगाना चाहते हैं स्लीव्स लगा सकते हैं। ये इसका इतना जो है वो पार्ट हो गया है यहाँ से इस तरीके से। तो देखिए ये इस तरीके से है। इसका नीचे का जो पार्ट है उसमें मैं डिज़ाइन चेंज करूँगी, उसका वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊँगी ताकि आप बोर ना हो। काफ़ी वीडियो बड़ा हो गया है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो पहले आप इतना पार्ट बना लीजिए, फिर मिलती हूँ मैं आपसे एक साथ न्यू वीडियो के साथ और बहुत जल्दी मैं इसका सेकंड पार्ट अपलोड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ। मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय। आप इसको एंजॉय कीजिएगा, बताइएगा कि आपको ये यहाँ तक की डिज़ाइन समझ में आई है या नहीं आई है।